Hello friends, welcome back to our YouTube channel ASE English Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम प्रीपोजिशन इन और Into का सही इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो गाइस, ये वीडियो ज़रूर देखिए और पूरा देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। तो दोस्तों, प्रीपोजिशन इन का प्रयोग स्थिरता के लिए होता है और Into का प्रयोग गति के लिए किया जाता है। चलिए इस बात को कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। अगर आपको कहना हो कि वह रूम में है तो आप कहेंगे he is in the room. तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं रूम अपने जगह पर स्थिर है और वह जिसकी गति का कोई पता नहीं चल रहा है। तो दोस्तों, जब कोई एक चीज़ कोई दूसरे चीज़ में स्थिर रूप से हो तो इस तरह के सिचुएशन में हम इन का प्रयोग करते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल के थ्रू इसे समझते हैं। कुत्ता कुएं में कूदा। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुत्ता अपने जगह पर स्थिर नहीं है, तो हम यहाँ पर Into का प्रयोग करेंगे, जैसे the dog jumped into the well. अगर हम Into के बदले इन का इस्तेमाल करेंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। तो दोस्तों, स्थिर चीज़ों के लिए इन का प्रयोग किया जाता है और गतिमान चीज़ों के लिए Into का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, I hope कि बात आपको समझ में आ चुकी होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने सारे दोस्तों के साथ में शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। Okay guys, thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.